बंगलादेश से भारत दाखिल हुए रोहिंग्या उतराखन में भी दाखिल हुए हैं। ऐसे इनपट पुलिस को सुरक्षा एजेंसियों से मिले हैं। इस्थानी विशेश समुदाये में घुल मिल दीरे दीरे अब ये सुरक्षा के साथ ही संप्रभूता के लिए भी चुनोती बन गए हैं। दलालों के माध्यम से ये हल्दवानी वा उदम सिंग नगर के रास्ते उतराखन के पूरे कुमाओ मंडल में पहुँच गए हैं। सुरक्षा एजेंसियों के नुसार इनका पहार तक पहुँचने का रूट बड़े खतरे की तरफ संकेत कर रहा है। पूतर प्रदेश के समविदन शील इलाकों के बाद रूहिंग्या, पूतराखन के हल्दवानी वा उदम सिंग नगर के रास्ते, नेनिताल, अलमुडा, बागेश्वर, चमपावद वा पितोरगर तक पहुँच जाते हैं। 2012 के बाद इनकी लगातार बढ़ती संक्या सुरक्षा के साथ ही समाजिक वा सांस्कृतिक रूप से भी गंभीर संकट उत्पन कर रही है। वाली और रामगड मोकतेश्वर में भी पुलिस बारीकी से सत्यापन करेगी। डियाईजी कुमाओ निलेश आनन्द भरने का कहना है कि सुरक्षा एजेंसियों के इन्पुट के आधार पर पूरे कुमाओ में हमने सत्यापन अभ्यान शुरू कर दिया है। दस्तावेजों की जांच के साथ ही इस्तानिय संपर्क, निवास का समय और कायर प्रणाली पर भी नज़र रहेगी। SSP ननिताल पंकजवर्ट ने बताया कि जिले में रुहिंग्या समीत अन्ने के सत्यापन के लिए CEO को नोडल ऑफिसर बनाया गया है। मैं खुद पूरे अभ्यान के निगरानी कर रहा हूँ। पूरी रिपोर्ट तयार कर डियाएजी को सौंपी जाएगी। मंगालियों को किस तरीके सर देखा जा रहा है और किस तरीके सत्यापन हो रहा है। सत्यापन को लेकर बहुत जिले में पूरे सभी थानों की क्राइम मिटिंग के दौरानी हम लोगों ने इसमें अभियान चलाने का गोश्णा कर दी थी। सबी थाना इंचार्जों को इसमें ब्यक्तिया दूप से इसमें एलाईयो की टीमों के साथ इंवल्ब किया गया और अभी तक तीन अजार से उपर हमारे यहां सित्यापन हो चुके हैं इसमें और तेजी लाई जा रही है और इसमें आपका जो है जो मकान मालिक हैं जिनके यहां सत्यापी द्वेक्ति नहीं हैं के खिलाब भी कारवई की जाए